पिछले दिनी वारस पंजाब जथे बंदी दे मुखी अमरत पाल सेंग दी पतनी लंडन जारी सी उसनू अमरत सर इंटरनेशनल एरपोर्ट दे परोके उसकोड़ पुछ गिच गिती गई ता फिर उसनू वापस अमरत पाल दे कारपेज दिता गया अज अमरत पाल सेंग दे परवारक मेंबर जथे दार शिरियकाल तक साहिब नालवी मुलाकात करन पहुंचन गे इस दोरान जथे दार शिरियकाल तक साहिब दा भ्यान सामने आया जिस विच उना ने बीते देन पुलस वलो कीती कारवाई दी निंदा कीती है उनना केहा कि गल्ट नहीं है लेकिन बेवजा ही अमरत पाल सिंग दे परवारक मेंब्रा नो इस तरीके तंग परेशान करना अती निंदन जोग है सरकार मतलब क्यों इस तरह दा महाओ लिड़ा है उस रजग रही है वो लड़की कर दे विच्छ है उदी कर जाके पुच्च कर भी चुकी है ज़ी जरूरत है ते फिर पुच्च कीती जानी चाहिए दी है जित्व तक मैंनों जानकारी है उदे ते कोई एफ आयार भी लॉंच नहीं है एफ आयार भी दर्जनी है वो ब्रिटिश नागरेक है ते जे सरकार नों मतलब लगदा हैगा कि किते ने किते ने किते उदे तो पुच्छना जरूरी है ते कर जाके अदब सतकार ना पुच्छना जिड़ा है यह मैं समझेता है ठीक नहीं है असी किसे नों किसे कर जानतों के में रोख सकते हैं खास्त होती उस हालत दे विचे जुदों उसने क्राइम ही कोई ने कीता है कि असी कि उस कॉम दे नल सबंदत है कि दिवान सुचा नंदरे ख्या शी कि अधिकार साब सरहां दी तर्थी दे उते वजीर खान कि यह जड़े साहब जादे है यह सपोली यह ने सापदे बच्चे और इनना दा फान गेड़ा कोचलना होने जरूरी है नहीं ता यह बढ़ी होगी फनीर बन कि मिलेड कोटले दे नबाब ने क्या सी के बच्चे आदा कोई पसूर नहीं है कि इननों सजा देने गडिया है इसलाम दे भी खलाफ है और अज तक हालाके नवाब मिलेड कोटला गुरू गुमेंट सिंग महाराज देनाल कई जंगाने पर शामल रहा होने गुरू गुमें आज पाणिक कोई कसूर नहीं है जिफित Х कसूर नहीं है असी वाज नहीं टाइए जीन असफार नहीं है उनों परिशान करना पश्गेशते ना दे हुटे खास आउर ते लड़कः दे नना इच जक्षे झॅ सरकार में जरूर सोचना चाहिए जी बाहत आनल ने दूश्य कांसा भाइब नो